ये वाइरस सीधा हमारी बॉडी में नहीं जा रहा, इसको हमारी बॉडी में कौन ले कर जा रहा है? इस वाइरस को हमारी बॉडी में ले कर जा रहा है, यह एक वेक्टर. कई लोगों को hemorrhage भी होने लगता है hemorrhage मतलब blood vessels का burst होना blood vessels या capillaries का टूटना platelets का count कम होता है तो वहाँ पे blood clot properly नहीं बन पाता इसलिए वो burst होती है मेरा blood sample लिया तो उसके अंदर मेरी body में dingo के against antibody बनी होगी और अगर हम चेक कर लेंगे कि antibody किसके against बनी हुई है तो हमें virus के बारे में भी पता चल जाएगा हलो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों स्वागत है आपका physics वाला में और मैं हूँ आपकी दिक्षा माम जैसे कि सब बच्चों को पता चल चुका होगा कि NTA ने थोड़ा सा syllabus revise किया है 12th class में जो आपका chapter है human health and diseases उसमें उन्होंने दो नई diseases add करी है जो आज कल बहुत prevalent है एक है डेंगी या जिसे डेंगू कहते हैं और दूसरा chicken गुनिया तो बहुत से बचे ये सोचे होगा रहे इनकी notes ही नहीं है इनका कोई matter ही नहीं है हमारे पास कहां से पड़े तो बेटा आज आज आपकी इस problem का solution हम लेकर आए हैं तो चलिए शुरू करते हैं हम डेंगी से जिसको डेंगू भी कहा जाता है तो let's get started with the डेंगी तो बेटा ये भीमारी बहुत सुनी है हो सकता है कुछ बच्चों को हुई भी हो वैसे तो ना हो किसी को प्रभू सबको ठीक रखें तो डेंगी या डेंगू कैसे होता है तो सबसे पहले डेंगू का बेटा common name क्या है इसे कहते हैं break bone fever इसमें जो fever होता है उसमें जो pain होता है वो इतना जादा होता है कि आपकी जैसे हड़ियां टूटरी होती है इसके बराबर pain होता है आपकी muscle में आपकी bone में तो इसलिए इसको कहा जाता है break bone fever सबसे पहले कौन है जो ये बिमारी करता है चलो देखते हैं कौन है causative agent कौन है परिशान कर देने वाला देंगी एक viral disease है और dengue virus ये बिमारी करता है dengue virus एक RNA virus है इसका genome क्या है बेटा? RNA जैसे हमारे में DNA होता है इस virus में RNA होता है एक particular family होती है viruses की जैसे arbo virus एक family है उस virus को ये dengue virus बिलॉंग करता है राइट? कौन सी family को? arbo virus को इस arbo को अगर split करके देखें इसका मतलब है arthropod born arthropoda सबने पढ़ा होगा बिटा arthropoda के बारे में सबने सुना होगा क्योंकि ये बिमारी में एक arthropod का बहुत ही you know महत्तपुरन रोल है इसलिए इस virus का नाम है arbo virus तो आप सबने एक मच्छर का नाम सुना होगा ades राइट? या मच्छर तो सुना होगा ना एक मच्छर होता है जैसे malaria मच्छर के काटने से होता है वैसे बेटा ये वला virus हमारे body में एक मच्छर के काटने से ही आता है आप देख पारे हो इस virus का चित्र ये है ये virus सीधा हमारी body में नहीं जा रहा इसको हमारी body में कौन लेकर जा रहा है इस virus को हमारी body में लेकर जा रहा है ये एक vector vectors क्या होते हैं बिटा? Vectors are vehicles that carries pathogen ये हमारी body में pathogen को inject करते हैं तो यहाँ पे जो आर्थ्रोपोड इस virus को हमारी body में लेकर आ रहा है वो है ये वाला आर्थ्रोपोड और इस आर्थ्रोपोड का नाम है बिटा Aedes, Aedes aegypti होता क्या है कि female Aedes कौन बिटा? female Aedes हमें काटती है अब आप बोलो कि female Aedes हमें क्यों काटती है? male क्यों नहीं काटती? तो वैसे भी औरते बदनाम है ना? औरते खून पीती है तो इनकी bee species में औरते बदनाम है होता क्या है? कि जो female मस्कीटो है वो बाइट करती है क्योंकि उसका एक कारण है उसके पास पहली बात तो वो अपरेटरस है बाइट करने वाला male मस्कीटो के पास नहीं होता है उसके पास जो अपरेटरस होता है वो प्लांट की सैप को फीड करने के लिए बनाया जाता है अब female को क्यों हमारा खून चाहिए? हमारे खून में बहुत जादा iron और प्रोटीन होते हैं तो यह iron और प्रोटीन उस मच्छर को चाहिए अंडा बनाने के लिए बच्चों को डिवलप करने के लिए अब male तो बच्चे नहीं पैदा करते हैं औरते ही करती हैं यूजिली हमारी species में भी ऐसे ही है तो यह female हमें क्यों बाइट करती है बटा? अब मान लो यह बिटा एडीज है अभी लिखेंगे हम सब कुछ इसके बारे में डोंट वरी राइट यह एडीज है फीमेल एडीज अब यह एडीज ने एक इंसान को काटा एक इंसान का खून पिया जिसको अल्रडी डेंगू था अब उस डेंगू से जो बंदा अल्रडी जूज रहा है उसके बाड़ी में उसके बलड में डेंगू का वाइरिस है अब नॉर्मल मच्छर जब एक डेंगूesz वाले बंदे को काटेगा तो डेंगू का वाइरिस उस मच्छर के अंदर चला जाएगा अब वो मच्छर क्या हो गया infected तो जब यह female ades mosquito यह female ades mosquito क्या है बेटा यह infected है याद रखना normal मच्छर के काटने से आपको कभी भी डेंगु malaria नहीं होता आपको होता है जब मच्छर खुद infected हो जब उसके अंदर खुद pathogen present हो तो जब यह infected मच्छर हमें काटेगा तो हमारी अंदर वाइरस चला जाएगा और हमें भी डेंगु आगे होगा fine तो यह जो मच्छर है ades आपने सुनाओगा यह ज़्यादा तर active दिन में होता है तो दिन में जो मच्छर काटता है usually कहते हैं उससे डेंगु होता है जो रात को काटता है उससे malaria होता है क्योंकि ades का time है रात का और ades का active time है दिन का अगलों की अपनी सुला हुई होगी मैं दिन में होगा तू रात को आई हो यह shift timings होगे तो ades की पहचान यह है बिटा ades में आपको black color का मच्छर होगा और उस पे white color की ऐसे stripes दिखेंगी white color के dots यह stripes दिखेंगी यह इसकी पहचान है इनौफलीज वाला हलका सा dark brown color का होता है और जो ades होता है वो black color का और उसके उपर white color की धारियां से होती है यह इसकी पहचान है तो दिन में देख लेना दिखा तो वहीं पे ठा कर देना उसको राइट तो हमें female क्यों कारते है ब and proteins from human blood human blood से iron और protein चाहिए essential for egg formation and development essential for egg formation and development चिक है तो सबसे पहले डेंगी का वाइरिस क्या है बिटा डेंगु वाइरिस एक RNA वाइरिस है कौन से family को बिलॉंग करता है आर्बो वाइरिस आर्बो वाइरिस वो वाइरिस होते है जिनका usually vector होता है और vector अर्थ्रोपोर्ड होता है यहाँ पर कौन सा vector है बिटा अर्थ्रोपोर्ड एक मच्छर female मच्छर ades, aegypti और यह मच्छर की खास बात है इसके उपर white color की धारियों होती है और female ही क्यों बाइट करती है क्योंकि उसको protein चाहिए iron चाहिए हमारे blood से जिससे की वो अच्छे से egg की formation कर पाए तो अब यह cycle देखो इदर बिटा wild ades थी wild ades का मतलब non infected एकदम नई ताजी है यह यहाँ पर non infected ades थी उसने एक इंसान को काटा यह इंसान था infected person इसको already डेंगू था छीक है अब इसके अंदर यह डेंगू virus आ गया अब इसने normal बंदे को काटा अब यह normal बंदे को भी symptoms आने लग गये इसको भी डेंगू हो गया तो कहते हैं दो दिन बाद आपको जादा severe symptoms आने लगते हैं तो एक कहते हैं कि virus को भी तो multiply होना है उसका भी एक developmental period होता है तो उसके बाद वो अपने एकदम से दिखाना शुरू कर देता है तो अब देखते हैं कि बेटा डेंगू के symptoms क्या क्या होते हैं सबसे पहले इसका common name जान लो common name है break bone fever तो सबसे पहला symptom यही हो गया कि आपको बहुत तेज बुखार होगा 102 तो आम होता है 103 104 यहां तक भी पहुंच जाता है तो अगर बहुत जादा fever है तो समझ लो कुछ ना कुछ ऐसा ही है इसके लावा body पे rashes होने लगेंगे आपको यह दो सबसे common symptoms है आपके डेंगू के आपकी muscle pain और bones में और joints में pain होगी muscle में pain, joints में pain, हड़ियों में pain आपको लगेगा जैसे आपकी हड़ियां तूट रही है इसके लावा आपको बहुत तेज सरदर्द होगा ऐसे लगेगा सर फटने वाला है इसके लावा आपको अपनी आँखें भारी लगेंगी और आँखों में भी बहुत pain होगा so pain in the eyeball ऐसे लगेगा कि आँख बहुत भारी हो गई है और बहुत ज़्यादा तेज का धर्थ है आपको नौजिया भी हो सकता है आपको vomit भी आ सकती है नौजिया वॉमिटिंग में क्या फर्रक होता है नौजिया में जी कच्चा होना वॉमिटिंग में वॉमिट आना और एक सबसे important swollen lymph nodes या glands swollen lymph nodes या tonsils ये एकदम से tonsils आपके swell हो जाएंगे यहाँ पर एकदम swollen हो जाएंगे और एक और symptom होता है कि आपके पूरी body में dryness बहुत आने लगेगी राइट एकदम इतना जादा कई हों कि dryness हो जाती है कि पूरे सिर्म में ऐसे dry dry हो जाता है यह एक normal डेंगू के बेटा symptoms हैं जो आपको आते हैं आई में pain, fever, headache, nausea, vomiting, rash, joint pain, bone pain and muscle pain तो आपने सुना ओगा कि जिनको डेंगू होते हैं उनका blood test कराते हैं और पता चलता है कि platelet count कम हो गया हना तो जब platelet count आपका बहुत जादा कम हो जाता है मतलब आपके 10,000 से भी नीचे कई बार चला जाता है कई लोगों का तो उस situation में कई लोगों को hemorrhage भी होने लगता है hemorrhage मतलब blood vessels का burst होना blood vessels या के pillories का तूटना तो ऐसे case में हम कहते हैं कि normal classical डेंगू से situation hemorrhagic डेंगू तक पहुँच चुकी है कि अब अंदर bleeding होने लगी है respiratory tract में, gut में bleeding होनी शुरू होगी, नाक में से खून आने लगेगा, हो सकता है, mouth में से खून आने लग जाए, कई लोगों के कान में से खून आने लगता है तो दो डेंगू हम मानते हैं, एक जिसमें ये सारे symptom होते हैं, उसे हम कहते है classical डेंगी, classical डेंगी में ये सब symptoms होगे बिटा, पर इसमें blood vessel rupture नहीं होगा दूसरा जो डेंगू है, दूसरा है hemorrhagic डेंगू, hemorrhagic में क्या होता है बिटा, hemorrhagic थोड़ा ज़ादा कहलो कि critical डेंगू है, ये ज़ादा severe होता है, this is more severe इसमें क्या होता है इसमें सारे सिम्टम्स होंगे सारे के सारे सिम्टम्स होंगे क्लासिकल डेंगी के वो सिम्टम्स तो रहेंगे ही रहेंगे all are the symptoms of classical डेंगी plus there will be burst of capillaries सारी blood vessel सारी तो नहीं normally जो पतली-पतली capillaries होती है क्योंकि उनमें blood का थोड़ा सा flow होता है वो तूटने लगती है platelets का count कम होता है तो वहां पे blood clot properly नहीं बन पाता इसलिए वो burst होती है तो आप सबने सुनाओगा कि platelet का काम blood clotting में होता है अगर platelet ही proper नहीं होगा तो बेटा आप सबको पता है blood clotting properly नहीं होगी तो जब blood samples देखते हैं तो platelet का count हमेशा डेंगी में कम मिलेगा अगर किसी का platelet count बहुत जादा drop हो गया है तो हो सकता है कि उसको डेंगू हो तो ये थे बेटा symptom classical डेंगी के और hemorrhagic के अब diagnosis देखते हैं diagnosis में एक तो हम blood test लेते हैं आप सबने सुना होगा blood test में हम platelets का count WBC का count देखते हैं और दूसरा एक test होता है torny quit test torny quit test में हम क्या देखते हैं एक band लेते हैं और उसको यहां बांद के एकदम tight कर देते हैं अगर किसी को डेंगू होगा तो उसमें platelet count कम होगा और अगर platelet count कम होगा तो उसके capillaries burst करेंगी अगर किसी बंदे को डेंगू है उसमें platelet count कम होगा उसके blood vessels के capillaries burst होगी तो आपको ऐसा pattern skin पे दिखेगा तो मतलब इस बंदे को हो सकता है डेंगू है तभी उसमें ऐसे rashes बन रहे हैं इस test को हम कहते हैं torny quit test इस test को हम कहते हैं torny quit test कि मतलब आपने जब band लगाया tight किया तो कुछ के capillaries तूट गई platelet नहीं था तो क्या हुआ rash बन गया and rash is a symptom of डेंगू high fever और rash होना symptom होता है डेंगू का और अगर blood test में platelet count भी कम आ गया तो भाई मानी लो ठीक है बाकी मैं doctor new doctor से पूछ ले ना पता लगे यसी को कुछ हो रहा और तुम खुद doctor बन रहो कि मैं आमने बताया था तो ऐसी चीज़ें सीधा doctor के पास ले जाएं हाथ जोड़के बोलें कि देख लो जी हमें यह हुआ है अब क्या हिसाब है चलिए treatment and vaccine वैसे तो यह virus है आप सब बच्चों ने सुना होगा कि viruses के लिए हमारे पास जादा medicines नहीं होती bacteria के लिए तो हम antibiotics खा लेते हैं तो फिर doctor इस case में क्या करते हैं दर्द को कम करने के लिए pain वाली दवाईएं देते हैं pain killers दे देते हैं right pain killers को हम antipyretics भी बोलते हैं fine बच्चा और साथ ही साथ doctors आपको कहते हैं जादा से जादा पानी पीजिए fluids पीजिए नारियल पानी treatment है अभी और कोई treatment इसका नहीं है right ऐसे कोई ऐस सच दवाई निये खाओ और एकदम ठीक हो गया पर एक चीज है कि इस case में क्यूंकि blood vessels burst हो रही है hemorrhage के chances होते हैं तो बोला जाता है aspirin जैसे दवाई नहीं लेनी चाहिए aspirin not recommended नहीं लेनी चाहिए reason क्योंकि aspirin बेटा क्या करती है यह आपकी stomach की wall को erod करती है तोड देती है gastritis कर देती है हमारे जो stomach में mucous lining होती है न उसको काट देती है तो आप already hemorrhage के chances पे हो आप ऐसी कोई चीज ले लोगे जो already आपकी wall को तोड रही है तो उससे hemorrhage के chance और बढ़ जाएंगे समझ जो इसलिए ऐसी दवाईया aspirin, ibuprofen जैसी जो दवाईये होती है वो मना की जाती है कि नहीं लेनी चाहिए पेंकिलर के लिए जैसे वो होती है न पेरसिटमोल टाइपस वो डॉक्टर जादा रेकमेंट करते हैं बाकी अगी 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 आपको सिंटम्स पता चले हाई फीवर राश होगा लांड स्वोलन होंगी और प्लेटलेट काउंट कम होगा हैमरेज दिख सकता है ब्लड वैसल बस्ट होंगी और इसमें जो कॉजटिव एजेंट था वो वाइरस था और जिसको ट्रांसफर कौन कर रहा है वो कर रहा है आपका वेक्टर कौन अर्थ्रोपोर्ट कौन मच्चर फीमेल मच्चर कौन सी एडीस चलिए अब बात करते हैं एडीस गुंचा की तो इस नोच चिकें गुंचा सबसे पहले चिकें नहीं है राइट सो इस चिकुन गुनिया चिकें गुनिया को हम डबल डप भी बोलते हैं इसका कॉमन बडव है डबल डप और कॉन टॉटेट और ट्विस्टिंग और बेंडिंग में इतनी अंग्रेज बिठा इतनी भी अंग्रेजी नहीं है, ठीक है इतनी तो मुझे भी नहीं आती, चिकन गुनिया का जो एक अंग्रेजी में मीनिंग है, वो ये है, अब इन सब का एक ही मीनिंग है, क्या होता है, चिकन गुनिया में जब ये बीमारी किसी को लगती है, उसमें जो सबसे तगड कहते हैं ने बहुत बड़ा जो symptom है वो होता है severe joint pain इसमें जो joint pain होती है वो डेंगू में भी नहीं होती है इसमें joint pain बहुत जादा होती है as a result आपका posture खराब हो जाता है आप ऐसे जुके जुके से हो जाते हो तो इसे कहते हैं double duct अगर मेरे पास एक wire है बच्चे मान लो मेरे प पासे wire है ठीक है यह सीधी है wire अब अगर मैं इसे fold कर दूंगी तो यह double हो गई न यह क्या होगी double हो गई दो हो गई तो ऐसे ही इसमें होता है इसमें आप में इतनी joint pain होती है कि आपका body का posture जुका हुआ होता है आप double हो जाते हो इसे कहते हैं doubled up आप twist हो जाते हो आप bend हो ज यही है इसका मतलब ओके तो यह तो हुआ इसका common name जैसे उसका था break bone fever इसका है double up अब बात करते हैं कि इसको कौन cause करता है what is a causative agent again यह भी एक viral disease है वो सकता है कि आपको neat में एकदम simply question आ जाए इसका यह भी आ सकता है बताओ इन में से viral disease कौन सी है या बताओ इसमें से viral कौन स कौन करता है cause again एक virus chicken gunya virus यह भी एक RNA virus है और यह भी उसी family को ही belong करता है it is also arthropod born arbo virus है यह भी कौन सा virus है यह भी arbo virus है again इसमें एक और चीज सेम अगर आपने डेंगू पढ़ लिया chicken gunya बहुत असान हो जाएगा क्यूंकि हर चीज almost same है इसमें इसमें जो virus है वो भी vector के through जाता है इसमें भी जो vector है बिटा वो है female ades mosquito कारण वही है बचारी खून भी ने आई अपने बच्चों के लिए पर उसको खुद नहीं पता था उसके अंदर virus है और वो आपको भी virus दे देगी एक बार जो मच्छर या मच्छी कह लो एक बार जो मच्छी infected हो गई उसके अंदर अगर एक बार virus आ गया वो पूरे जीवन उस virus को घुमाती रहेगी infection देती रहेगी yes this is true उसके अंदर virus रहेगा क्योंकि उसको नहीं पता कि उसको दवा खानी है उसको high fever rash नहीं हो रहा ठीक है तो once कहते हैं अगर एक बार मच्छी infected हो गया तो वो सारी उमर आपको गुमाता रहेगा है ना वो खुद इधर जाएगा उसको infected करतेगा उसको करतेगा उसको करतेगा तो बहतर यह है कि मच्छों को मारता हो okay तो यहाँ पे भी बेटा वेक्टर कौन है female ades mosquito ही है वही सेम कहानी है infected person से virus उठाएगी normal person को दे देगी okay तो वह ही ades है same वही आप देख पा रहे हो इसमें भी वैसे ब्लाक की उपर white color के spot है और यह भी बिचारी दिन में ही active होगी और यह है आपका virus कौन सा virus यही चिकन गनिया का virus okay चलिए अब बात करते हैं symptom की symptom क्या होंगे वैसे ही high fever होगा वैसे ही high fever होगा वैसे ही rash होगा वैसे ही swollen glands होंगे वैसे ही muscle and joint pain होंगी पस इस case में क्या होता है there is severe joint pain इसमें जो joint pain होती है उसमें नहीं होती राइट वैसे ही बिटा headache होगा वैसे ही headache होगा फीवर होगा तो कई बार क्या होता है अगर symptoms same है न तो कई बार misdiagnosis भी हो जाती है कि सारे symptoms तो same है आप कैसे पता चिकन गुनिया है या डेंगू है तो इसमें पता करने का एक तरीका है पहला कि इसमें जो joint pain है वो आपको चलने भी नहीं देगी डेंगी में तो आप फिर भी थोड़ा बहुत हिम्मत करके चल लोगे इसमें joint pain तो आपको बिलकुल भी चलने नहीं देगी मैंने आपको एक पहले picture दिखाए कि बंदे का posture ही घराब हो गया और दूसरा कि जब डॉक्टर को लगे कि भाई ये तो कुछ और भी लग रहा है तो डॉक्टर क्या करते हैं डॉक्टर डाइग्नॉसिस करेंगे डाइग्नॉसिस करके blood sample लेंगे अब blood sample में और particular virus को चेक करेंगे कि क्या ये डेंगू का virus है या फिर ये चिकन गुनिया का virus है ओके और इसके लावा antigen antibody interaction से भी हम पता लगा लेते हैं कि कौन सा virus body के अंदर है इससे भी पता कर लेते हैं अब मालो किसी को अगर डेंगू है अगर हमने डेंगू का blood sample लिया और antibody डेंग को डेंगू है मेरा blood sample लिया तो उसके अंदर मेरी body में डेंगू के against antibody बनी होगी और अगर हम चेक कर लेंगे कि antibody किसके against बनी हुई है तो हमें virus के बारे में भी पता चल जाए ओके treatment सेम है बेटा treatment वही है pain killers दी जाती है क्योंकि pain बहुत जादा है और साथ में बहुत सारे body fluids भी दी जाते हैं वही virus है इलाज तो जादा है नहीं है तो यह था बेटास का treatment अब बात करते हैं कि इन दोनों बिमारियों को कैसे prevent किया जा सकता है कैसे इनका control किया जा सकता है आपने सुना होगा जब भी बारिश का season आता है या फिर डेंगू का outbreak आता है वैसे भी मच्छर कि इरिया में ज्यादा होते हैं मच्छर ईसवाना में ज्यादा होते हैं जा हमारे वाले जिसन उस अम्त्राइंड करते हैं तो आपने सुना हागा municipal corporation अपनी advisories देते हैं कुछ time पे खास कर बारिश के season में कि पानी मत कहीं पर stagnant होने दो अगर cooler है घर में air cooler उसमें पानी अगर काफी time से पड़ा है तो उनको साफ कर लो ऐसे क्यों कहते हैं क्योंकि जहां पानी खड़ा हो जाता है काफी time तक वो एक breeding house बन जाता है मच्छरों का मच्छर वहाँ पे बहुत ज़्यादा breeding करते हैं अपना परिवार बढ़ाने लगते हैं तो उनका परिवार बढ़ाने मत दो वरना आपके परिवार को परेशानी होगी आपके परिवार को वो काटेंगे और आपको malaria या डेंगू चिकन गुनिया जैसे बिमारिया दे जाएंगे हैं तो इसलिए घर पे कहीं पर भी पानी को ज़ादा टाइम तक stagnant ना होने दो तो दो नोट अलाओ पहला prevention है दो नोट अलाओ water to stagnant ओके अगर कोई बहुत ज़ादा बड़ी water body है तो वहाँ पर kerosene oil बिचा दो insecticide spray कर दो या वहाँ पर कुछ मचलिया होती है ना insecticidal जैसे गेंबूसिया फिश या फिर dragonflies होती है वो भी मच्छर खाती हैं उनको भेज दो कि भाई हमारा थोड़ा काम कर आओ तो हम क्या कर सकते हैं in large water bodies अगर बहुत जादा बड़ी water body है आप उनका कुछ नहीं कर सकते तो क्या करो क्या करो spray insecticide insecticides को spray करो उनके round spill the kerosene oil उस पानी में kerosene oil को spill कर दो और क्या कर सकते हो मचली, गेंबूसिया फिश और dragonflies को भेज दो ये दोनों ही क्या होते हैं ये insecticides मतलब ये insecticides insects को खाते हैं तो इनको tasty लगते हैं अब kerosene oil क्यों करते हैं क्योंकि क्या होता है जो larva होते हैं वो पानी की सतय पे होते हैं उनका आदा मूपर होता है बौडी नीचे होती है उपर से oxygen ले रहे होते हैं अगर आप उपर oil भी चा दोगे तो उनका oxygen supply खतम हो जाएगा और larva मर जाएगे इसके इलावा आप क्या कर सकते हो अगर बाहर जा रहे हो तो आप full clothes में जाओ वैसे तो देखो it's your choice कपड़े पहना आपकी चोईस है जो मर जी पहनो पर जब आपको पता है डेंगू का outbreak है तो full sleeve वाले कपड़े पहन के जाओ and use mosquito repellent मच्छर को मारने वाले chemicals को use करो आजकल तो roll on भी आते हैं कपड़ों पे लगा लो तो उससे मच्छर नहीं आते या फिर घर पे क्या करो घर पे तुम क्या कर सकते हो घर अपने घर को कैसे बचा सकते हो close the doors दर्वाजे जादा बंद रखो windows पे जाली लगाओ windows screen यूज़ करो और vaporizers यूज़ कर सकते हो आते हैं न वो machines आती हैं बेटा छोटी मोटी जिन में वो लगी होते हैं coil हाना ऐसी machine को use कर सकते हो आप ऐसी machine को अगर आपके पास है तो उससे मच्छरों का थोड़ा प्रकोप कम हो जाता है तो अगर आप इन चीजों को use करोगे मच्छर कम आएंगे मच्छर कम आएंगे काटेंगे कम और ये बिमारी नहीं होगी तो डेंगू और चिकन गुनिया दोनों का मच्छर सेम है दोनों ही वाइरल है पर इनमे डिफरेंस क्या है देंगू में प्लेटलेट कम होता है चिकन गुनिया में सबसे ज़ादा जॉइंट पेन होती है तो चलो लिखते हैं इनको What are these same features दोनों में features same क्या है बिटा दोनों के same features है दोनों ही वाइरल है दोनों में ही आपको high fever होगा राइट दोनों में ही fever high होगा दोनों ही बिमारियां क्या है वाइरल है दोनों के vector same है एडीस और difference क्या होगा बेटा दोनों में difference क्या होगा जो डेंगी है डेंगी में जादा तर प्लेटलेट काउंट कम होता है और जो चिकन गुनिया है उसमें आपका पोस्चर खराब हो जाता है because there is severe joint pain, right इसलिए इसका नाम doubled up है, severe joint pain तो यह था बिटा, डेंगो चिकन गुनिया के लिए and please इसके अच्छे से notes बनाना, अपनी copy में attach कर लेना अगर आपके पास already notes है human health के, अगर आप पढ़ने वाले हैं तो उसमें उसको add कर लेना और नहीं तो इसको अच्छे से याद कर लेना, right और आप ऐसे information बाहर भी लोगों को बता सकते हो, ऐसा नहीं कि आपने neat करना है तब भी आपको इस information चाहिए यह तो एक basic lifestyle है, basic life की information है और सबको बताइए, डेंगू से वैसे भी WHO के according आधी population दुनिया की डेंगू के risk पे है and around 400 million तक लोग जो है, वो हर साल डेंगू से पीडित होते हैं so why not to spread the information and save a lot of people, right so यह था डेंगू चिकन कुरिया, और हम मिलेंगे और डिफेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए, stay tuned, पढ़ते रहो, all the best for your need, bye bye